हेलो गाइज, वेलकम टू माई वीडियो, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने ट्यूटर अकाउंट को हमेशा के लिए डिलिट कर सकते हो, तो आएज इस वीडियो को सुरू करते हैं, तो गाइज ट्यूटर अकाउंट को डिलिट कर तो आपको यहाँ पर प्रफाइल आइकन पर कलिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे सबसे नीचे में एक उप्सन दिख जाएगा setting and support तो आपको setting and support पे क्लिक कर लेना है तो setting and support पे जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको setting and support के जैसे ही एक option आ जाएगा setting and privacy तो आपको setting and privacy पे क्लिक कर लेना है तो setting and privacy पे क्लिक करने के बाद आपके सामने setting वाला page open हो जाएगा तो आपको यहाँ पे उपर ही एक option दिखी जाएगा Your account तो गाई आपको यहाँ पे Your account पे क्लिक कर लेना है तो Your account पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ option आ जाएगा तो आपको यहाँ पे सबसे निचे में एक option दिखी जाएगा Deactivate account तो गाई आपको यहां पे deactivate account पे किलिक कर लेना है तो deactivate account पे आप जैसे ही किलिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा page आजाएगा तो आपको यहां पे सबसे निचे rate color में एक option दिखी जाएगा deactivate तो आपको deactivate पे किलिक कर देना है तो आप जैसे ही deactivate पे किलिक करोगे तो आ आपके सामने एक पेज आ जाएगा, confirm your password, तो आपको यहाँ पे अपने ट्विटर अकाउंट का पासवोर्ड डाल देना है, तो पासवोर्ड डालने के बाद, आपको नीचे में यहाँ पे deactivate पे क्लिक कर देना है, तो deactivate पे क्लिक करने के बाद, आपके सामने कुछ ऐसा pop-up आ हो जाएगा, तो देखिए, आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि ट्विटर अकाउंट को डिलीट करने के बाद, 30 दिनों तक लोगिन नहीं करना है, अगर आप 30 दिनों तक लोगिन नहीं करोगे, तो आपका जो ट्विटर अकाउंट है, वो पूरी तरह से डिलीट हो